तो झारखंड के मुख्यमंत्री आज हेमंत सोरेन ईडी के समन के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर सकते हैं। बता दें कि हेमंत सोरेन से 23 सितंबर को ईडी के रांची स्थित जोन कार्यालय में पूछताछ होनी है। गौरतलब है कि ईडी के समन के खिलाफ cm hemant soren supreme court पहुंचे थे, जहां सुप्रीम कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई से इनकार करते हुए हाईकोर्ट जाने की सलाह दी थी। मिली जानकारी के अनुसार सीएम को हाईकोर्ट से भी राहत नहीं मिली तो मुश्किल बढ़ सकती है। तो बता दें कि cm hemant soren ने ईडी के खिलाफ याचिका दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में, जहां पर उन्हें सुप्रीम कोर्ट से नसीहत दी गई थी कि वो हाईकोर्ट जाएं। हालांकि बता दें कि अगर cm hemant soren को हाईकोर्ट से भी राहत नहीं मिलती है तो फिर उनकी मुश्किलें और भी बढ़ सकती है। तो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज ईडी के समन के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर सकते हैं। बता दें कि हेमंत सोरेन से 23 सितंबर को ईडी के रांची स्थित जोन कार्यालय में पूछताछ होनी है। हालांकि उससे पहले जो जानकारी मिल रही है उससे पहले cm hemant soren ईडी के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर हमारे संवाददाता अंकुर सिन्हा जुड़ रहे हैं। अंकुर, कल cm hemant soren को ईडी कार्यालय जाना है, लेकिन उससे पहले यह भी संभावनाएं जताई जा रही है कि वो ईडी के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से चौथा समन ईडी द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दिया गया है, ऐसे में अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मुश्किलें जो है काफी बढ़ गई, क्योंकि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने अपील की थी और ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई नहीं की और सीधे कहा है कि हाईकोर्ट का रुख करे, और ऐसे में अब तक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हाईकोर्ट का रुख नहीं किए हैं। अब देखने वाली बात हो कि क्या आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रतिनिधियों द्वारा हाईकोर्ट में अपील की जा सकती है या फिर कल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी कार्यालय जाते हैं। ऐसे में देखने वाली बात होगी क्योंकि कल जो है काफी महत्वपूर्ण दिन है। कल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी कार्यालय नहीं जाते हैं तो फिर ईडी द्वारा क्या कुछ कार्रवाई की जाती है, क्या पांचवें समन भी भेजे जाएंगे या फिर कुछ कड़ी कार्रवाई जो है ईडी द्वारा की जाएगी, तमाम चीजें देखने वाली बात होगी। फिलहाल आज आस लगाए जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हाईकोर्ट का रुख जरूर करेंगे। जी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद अंकुर आपका तमाम जानकारी देने के लिए। तो कल cm hemant soren को ईडी के द्वारा समन जारी किया गया है, जहां उन्हें कल ईडी के रांची कार्यालय में हाजिर होने को कहा गया है। लेकिन अब ये देखने वाली बात होती है कि cm hemant soren कल ईडी कार्यालय जाते हैं या कल भी मुख्यमंत्री सचिवालय की तरफ से कोई पत्र ईडी कार्यालय जाता है।